आपका पहला सवाल है, समराट अशोक ने किस युद्ध के बाद बोध धर्म अपना लिया था? आपका आप्शन है, अगला सवाल है, आर्यस माज की स्थापना कप की गई थी? आपका आप्शन है, अगं सन 1875 इमे, डी सन 1897 इमे, सी सन 1901 इमे, डी सन 1912 इमे दोस्तों इसका सही जवाब है, अगं सन 1875 इमे, आपका अगला सवाल है, दुन्हा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपका आप्शन है अग अमेजन नदी, B. नील नदी, C. मिसिसिपी नदी, D. यांत जी नदी दोस्तों इसका सही जवाब है, B. नील नदी आपका अगला सवान है, वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? आपका ओप्शन है, अग रिगवेद, B. सामवेद, C. यजुरवेद, D. अथर्ववेद दोस्तों इसका सही जवाब है, अग रिगवेद आपका अगला सवाल है, कौन सा खनेज हरिदे की धड़कन को नियंतरित करता है? आपका ओप्शन है, अग कोटेशियम, B. जस्ता, C. तामबा, D. अल्यूमिनियम दोस्तों इसका सही जवाब है, अग कोटेशियम दोस्तों अगर आप जी के पढ़ना पसंद करते हैं, तो प्लीज रोजाना एक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेर जरूर करें और साथ में घंटी को भी दबा दें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सकें अगला सवाल है भाभा परमाणो अनुसंधान केंडर कहा स्थित हैं? आपका ओप्षन है अक्चाम बे मुंबई, बी नई दिल्ली, सी बैंगलूरू, डी कोलकाटा दोस्तों इसका सही जवाब है अक्चाम बे मुंबई, आपका अगला सवाल है मलेरिया की दवा कुनैन किस पौधे से प्राप होती है? आपका ओप्षन है अग यूकेलिप्टिस, बी पीपल, सी सिनकोना, दी उप्रोक्त सभी दोस्तों इसका सही जवाब है सी सिनकोना आपका अगला सवाल है 1928 के बार दोली आंदोलन का नेतरित किस ने किया था? आपका ओप्षन है अग महात्मा गान्धी, बी बाल गंगा धर तिलक, सी सर्दार बल्लब भाई पतेग, दी पंडित जवाहरलाल नहरू दोस्तों इसका सही जवाब है सी सर्दार बल्लब भाई पतेग, आपका अगला सवाल है दुनिया में सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? आपका ओप्षन है अ शुतुर मुर्ग, बी हमिंग बर्ड, सी बास, दी गिद्ध दोस्तों इसका सही जवाब है अ शुतुर मुर्ग, आपका अगला सवाल है किसने खालसा पंद की स्थापना की थी? आपका ओप्षन है अ गुरू गोविंग सिंग, बी गुरू नानक देव, सी अंदद देव, दी गुरू रामदार दोस्तों इसका सही जवाब है अ गुरू गोविंग सिंग, दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब एंड लाइक मिलते हैं अगले वीडियो